नमस्कार, जय जगन्नाथ। हमारे channel easy food wishes पर आप सभी का स्वागत है। आज हम शेयर करेंगे आप लोगों के साथ Chicken 65 की रेसिपी। आई होप आपको पसंद आए। चलिए स्टार्ट करते हैं। उसके लिए हमें चाहिए चिकन, अदरक लहसुन का पेस्ट, मैदा, दही, कॉर्नफ्लोर। फ्राई करने के लिए वेजिटेबल ऑयल, अंडा, हरी मिर्च, नींबू, कड़ी पत्ता, कुटी हुई काली मिर्च, गरम मसाला, नमक, हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर। पहले हम चिकन को लेंगे और मैरिनेट करेंगे। इसमें मैं डाल रही हूँ दो टीस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट। अब डालेंगे दो से तीन चम्मच दही, नमक स्वाद अनुसार, हल्दी पाउडर अपने हिसाब से डालिएगा, लाल मिर्च पाउडर, कुटी हुई काली मिर्च और गरम मसाला। अब एक अंडा को तोड़ के इसमें डाल देंगे। तीन चम्मच मैदा। और तीन चम्मच कॉर्नफ्लोर। लेमन हाफ डालेंगे, उसके जूस को डाल देंगे इस तरह से। अब इसे हम अच्छे से मिक्स कर मैरिनेट होने के बाद हम इसे एक घंटे के लिए फ्रिज में रखेंगे। ये अच्छे से मैरिनेट हो चुका है, अब इसे फ्रिज में रख देते हैं। एक घंटे के बाद मैं इसे फ्रिज से निकाल ली हूँ। चलिए इसे फ्राई करेंगे। फ्राई करने के लिए मैं ऑयल को गर्म कर ली थी। अब इसे इस तरह से डाल देंगे और फ्राई करेंगे। हमारा ऑयल जो है वो मीडियम गर्म रहना चाहिए और फ्लेम को भी हम मीडियम पर रखेंगे और इस तरह से डालकर इसे गोल्डन ब्राउन कलर होने तक फ्राई करेंगे।
गोल्डन ब्राउन कलर हो चुका है। हमारा चिकन भी अच्छे से पक चुका है। अब इसे एक प्लेट में निकाल लेते हैं। इस तरह से सारे चिकन को हम फ्राई कर लेंगे। मैं फिर से एक पैन गरम करके उसमें हाफ़ टेबल स्पून ऑयल डाल दी थी और इसमें कड़ी पत्ता और हरी मिर्च डाल दी हूँ। और इसमें डाल देते हैं थोड़ा सा हल्दी पाउडर। अब जो हम चिकन को फ्राई करके रखे थे, उसे डाल देंगे और अच्छे से मिक्स कर देंगे। आपके पास रेड चिली सॉस हो तो वो भी डाल सकते हैं। रेडी हो गया हमारा Chicken 65। अगर हमारा रेसिपी अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, दोस्तों को शेयर कीजिए और हमारे चैनल में जो नए हैं सब्सक्राइब करके ऑल बटन पर ज़रूर प्रेस कीजिएगा, जिसके वजह से हम जो भी कुकिंग रिलेटेड नए वीडियो डालेंगे उसका नोटिफिकेशन आपके पास चला जाएगा। Thank you for watching.